Hello friends, welcome back, myself S K Agarwal. और आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि जो अपना लास्ट टॉपिक चल रहा था डीएनए में MUTATION या डीएनए डैमेज, उनमें से अपने सेकेंड टाइप का जो डिस्कशन है वो कर लिया था, जिसमें जो MUTATION किसी भी एजेंट की उपस्थिति के कारण हो तो उसे अपन क्या कहते हैं, इंड्यूस्ड MUTATION के नाम से जानते हैं। तो ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए, अ, इम्पोर्टेंट है जो खास तौर से लाइफ साइंस सब्जेक्ट से बॉटनी, जूलॉजी, बायोलॉजी या किसी भी सब्जेक्ट से लाइफ साइंस की इंक्लूड हो, आ, उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस आपको सी एस I R NET के अंदर या किसी भी, आ, बायोलॉजी से रिलेटेड एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो इससे पहले अपन ने डीएनए डैमेज से रिलेटेड जो वीडियो है वो बनाए हैं तीन, अभी अपना ये चौथा वीडियो है जिसमें एक इम्पोर्टेंट, आ, टॉपिक लेके आए हैं जिसमें खास तौर से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं। एक लॉजिकली डाई है, एक सिंपल सी, जो एक कार्सिनोजेनिक या म्यूटाजेनिक भी है और डीएनए के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जिसका नाम है ETHDIUM BROMIDE। तो आज अपन ETHDIUM BROMIDE के बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अपन देखते हैं कि ETHDIUM BROMIDE क्या है। ETHDIUM BROMIDE का नाम हाँ अपन सब लोगों ने सुना भी होगा और एग्जाम्पल किसका है, इंड्यूस्ड MUTATION के अंदर एक एग्जाम्पल पढ़ते हैं अपन ETHDIUM BROMIDE। लेकिन ETHDIUM BROMIDE का मैं आपको काफ़ी जो बेसिक चीज़ें हैं वो पूरी बता देता हूँ। ETHDIUM BROMIDE एक फ्लोरोसेंट डाई है, पहली चीज। ETHDIUM BROMIDE क्या है, एक फ्लोरोसेंट डाई है। यूज कहाँ आती है ये, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में, used in molecular biology experiment या रिसर्च सेंटर। तो रिसर्च के अंदर यूज में आती है। बायो-, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के अंदर खास तौर से देखें अपन तो ये यूज आती है, आ, जब डीएनए के सेपरेशन के अंदर, खास तौर से डीएनए या RNA separation in gel electrophoresis, gel electrophoresis के अंदर इस डाई को यूज में लिया जाता है। ये डाई जो है जैसे ही जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर बफर के अंदर एग्रोज जेल जो है इसमें अपन इसको लोड करते हैं या इसको मिक्स करते हैं डीएनए के साथ में या डीएनए के बाद में इसमें डालते हैं एग्रोज जेल को, तो उस टाइम पर ये डीएनए के साथ में क्या करते हैं, डीएनए के जो, आ, नाइट्रोजन बेसिस हैं या अपन कहें बेस पेयर हैं, उनके बीच में जाकर क्या करते हैं, ये इंसर्ट हो जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, बाइंड टू डीएनए, या फिर अपन कह सकते हैं इंटरकैलेशन बिटवीन नाइट्रोजन बेस पेयर। जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं उनके बीच में जाकर क्या कर देते हैं, ये इंसर्ट हो जाते हैं। तो इसीलिए इसे अपन किसकी कैटेगरी में रखते हैं, इंटरकैलेटिंग एजेंट के रूप में ये वर्क करते हैं। इंटरकैलेटिंग एजेंट जो हैं इसके रूप में जैसे अपन बात करें, ये डीएनए के मॉलिक्यूल हैं इस प्रकार से, तो इनके बीच में ये आकर इंसर्ट होते हैं न्यूक्लियोटाइड्स के बीचों बीच। जैसे यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड है तो ये यहाँ पर आकर इंसर्ट हो गए इस प्रकार से, यहाँ पर आकर इंसर्ट होते हैं, इसलिए इसे अपन इंटरकैलेटिंग एजेंट के नाम से जानते हैं। तो ये है इंटरकैलेटिंग एजेंट। इंटरकैलेटिंग एजेंट होने के कारण से ये डीएनए के अंदर क्या कोज करते हैं, म्यूटेशन कोज करते हैं, चेंजेज कोज करते हैं। ये खास तौर से डीएनए के अंदर चेंज क्या-क्या करते हैं, ये change in charge of DNA, weight of DNA, length of DNA, conformation, conformation of DNA, flexibility of DNA, ये फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ डीएनए, इन सभी के अंदर ये क्या करता है, चेंज करता है। एक चीज़ हमेशा याद रखना कि जो, अ, EtHDIUM BROMIDE है, EtHDIUM BROMIDE के ऊपर चार्ज किस प्रकार का होता है, कई बार हो सकता है एग्जाम में पूछा गया है और पूछा भी जा सकता है आगे। तो EtHDIUM BROMIDE का जो चार्ज होता है वो चार्ज हमेशा याद रखना ये कैसा है, एक पॉजिटिव चार्ज मॉलिक्यूल है। किस प्रकार का है ये, पॉजिटिव चार्ज मॉलिक्यूल है। जबकि डीएनए कैसा है, एक नेगेटिव मॉलिक्यूल है। इसलिए जैसे ही EtHDIUM BROMIDE आप इस डीएनए के अंदर एंटर करते हैं तो ये क्या करता है, उसको पॉजिटिवली चार्ज कवरिंग करता है ये। और पॉजिटिवली चार्ज जो कवरिंग करता है उसके कारण से डीएनए की जो रनिंग है, मतलब जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में रनिंग को क्या करता है, ये रिड्यूस करता है। जैसे जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर अपन देखते हैं डीएनए के बैंड्स प्राप्त होते हैं, रनिंग करता है डीएनए, तो उस टाइम में उनकी जो बैंड है इस प्रकार से, ये जेल है, एग्रो जेल है, इसमें आपने EtBr plus DNA ये डाल दिया, इसमें नॉर्मल डीएनए डाल दिया। अगर आप इनमें इनके बैंड्स देखोगे तो जो बैंड इसमें यहाँ पर प्राप्त होता है वो बैंड यहाँ पर इसमें यहाँ पर प्राप्त होता है। मतलब सेम बैंड है तो ये क्या कर देगा, इसके वेट को बढ़ा देगा, जिसके कारण से ये स्लो मूवमेंट कर रहा है और ये जबकि फास्ट कर रहा है। इसका मतलब अपन कह सकते हैं कि ये 15% के आसपास इसका जो मूवमेंट है उसको क्या कर देता है, ये कम कर देता है, आ, इसके रनिंग को क्या करता है, ये रिड्यूस करता है। तो ये इसका इफेक्ट है, पॉजिटिवली चार्ज है, रनिंग को रिड्यूस करता है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में, और ये सभी इसके अंदर चेंज करता है। चार्ज का मैंने बताया दिया, पॉजिटिवली चार्ज कर देगा, वेट बढ़ा देगा, लेंथ कम लगेगी, कन्फर्मेशन में चेंज कर देगा, कन्फर्मेशन का आगे बताऊंगा मैं आपको किस प्रकार से करेगा, और फ्लेक्सिबिल-, फ्लेक्सिबिलिटी है वो भी इसकी कम कर देगा। तो ये इसके कुछ चेंजेज है EtHDIUM BROMIDE के। आगे अपन देखें, ये क्या करता है, डीएनए के साथ जैसे ही बाइंड होता है, बाइंड टू डीएनए, और जैसे ही बाइंड होता है तो ये नेगेटिवली या फिर अपन कहें reduced supercoiling in DNA helix. DNA का जो हेलिक्स है उनके जो बेस पेयरिंग है उनके अंदर क्या करता है, नेगेटिवली सुपर कॉइलिंग को तो इंड्यूस करता है, नेगेटिव सुपर कॉइलिंग को इंड्यूस करता है। That mean super coiling को क्या करता है, ये रिड्यूस करता है, जिसके कारण से डीएनए किसमें होता है, रिलैक्स कंडीशन के अंदर, रिलैक्स कंडीशन के अंदर बढ़ता है। ये आपको याद रखना है कि ये सुपर कॉइलिंग को नेगेटिव सुपर कॉइलिंग में क्या करता है, कन्वर्ट करता है। उसी के कारण से ये क्या करता है, जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस अपन परफॉर्म करते हैं उसमें डीएनए को रनिंग कराने के लिए हेल्पफुल होता है। तो ये इसके, अब इसमें अपन देखें कि ये किस प्रकार से चेंज करता है। तो ये जो ट्विस्ट है, ये डीएनए की जो कॉइलिंग है उसकी जो ट्विस्ट है, मतलब जो इस प्रकार की जो हेलिक्स की ट्विस्टिंग है ये, इसमें क्या करता है, ये चेंजेस करता है, ट्विस्ट में चेंज करता है। तो ये इसकी प्रॉपर्टीज है, किस प्रकार से ये चेंज करता है, या फिर इसको अपन ये कहते हैं नेगेटिवली कॉइलिंग करता है, रिड्यूस करता है, इसको अपन ये भी कह सकते हैं डीएनए को अनवाइंड, अनबाउंडिंग करता है, मतलब डीएनए को रिलैक्स करता है। ये कंडीशन रिड्यूस करता है या फिर डीएनए को अनबाउंड करता है, मतलब एक दूसरे को हेलिक्स को खोलता है ये खास तौर से। इसमें ये कहें कि ये जो एंगल है, जैसे एक EtBr ethidiumbromide, एक EtHDIUM BROMIDE का जो मॉलिक्यूल है या पार्टिकल है वो डीएनए के 80 degree angle change in DNA. DNA का इसका एक पार्टिकल या एक जो मॉलिक्यूल है वो कितने डिग्री को चेंज करता है, 18 डिग्री के ऊपर उसको रोटेट करता है नेगेटिवली साइड में। कितने साइड में, नेगेटिवली साइड में 18 डिग्री एंगल के ऊपर उसको रोटेट करता है। That means 20 ETBR। तो ये जो करेगा, एक करता है 18 को, तो 20 जो 18 को करेंगे तो वो कितने करेंगे, अठारह, अठारह, छत्तीस, 360 डिग्री के ऊपर उसको क्या करता है, वो रोटेट करता है। तो यहाँ पर ये था और ये इसको रोटेट करेगा तो ये इस प्रकार की स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी अपने को। तो ये इसको क्या करता है, 360 डिग्री के ऊपर रोटेट करता है। इसका मतलब जो 40 मॉलिक्यूल है ये 720 डिग्री के आसपास इसको क्या करता है, रोटेट करता है। जैसे इस प्रकार से प्रत्येक जो 20 मॉलिक्यूल है, प्रत्येक जो 20 मॉलिक्यूल है वो एक 360 के एंगल को क्या करता है, इंड्यूस करता है। तो यहाँ पर एक टर्न है और यहाँ पर दो टर्न है, तो ये दो टर्न को इंड्यूस कर रहा है, ये जबकि एक ट्विस्ट को कर रहा है। तो इस प्रकार से ये ट्विस्टिंग जो है उसको इंड्यूस करता है और किस साइड में करता है, नेगेटिवली साइड में करता है। इसके ऊपर कभी आपको कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप थोड़ा सा ध्यान में रखें कि वन ETHDIUM BROMIDE है वो 18 डिग्री या 20 डिग्री के आसपास जो डीएनए के एंगल है उसको क्या करता है, चेंज करता है। तो उसी के अकॉर्डिंग आपको आगे बढ़ते जाना है। किस साइड में कर रहा है, हमेशा याद रखना, नेगेटिव सुपर कोइलिंग इंड्यूस करता है या फिर अपन कहें सुपर कोइलिंग को क्या करता है, रिड्यूस करता है, जिसके कारण से डीएनए अनवाइंडिंग होता है या रिलैक्स कंडीशन के अंदर देखने को मिलता है। तो ये इसकी प्रॉपर्टीज हैं ETHDIUM BROMIDE की। आगे अपन देखें, अनवाइंडिंग का मतलब ये भी कह सकते हैं अपन ETBR open helix किसका, डीएनए का, और कितना 80 डिग्री से 20 डिग्री या 20 डिग्री एंगल को क्या करता है, ये खोलता है। ये इसका फंक्शन है। इसके अलावा अगर अपन देखें चार्ज, मैंने आपको बताया दिया इसका चार्ज कैसा है, पॉजिटिव चार्ज है। ये कई बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ये कार्सिनोजेनिक तो है ही है, ये कैसे कार्सिनोजेनिक है, ये inhibitor, strong inhibitor of DNA डीएनए पॉलीमरेज। डीएनए पॉलीमरेज का क्या होता है, ये इनहिबिटर होता है। खास तौर से अपन देखें जो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए इनहिबिटर है, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए पॉलीमरेज, इसको क्या करता है, ये इनहिबिट करता है। तो इसका क्या है, ये इनहिबिटर है। ये लाइन हमेशा आपको याद रखना है, इनहिबिटर। इसके अलावा इनहिबिटर के बारे में अपन देखें, इनहिबिटर से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उससे रिलेटेड अगर अपन देखें कि यूज कहाँ पे आता है, तो मैंने बता दिया आपको EtHDIUM BROMIDE जो है वो यूज में आती है आ, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस या एग्रोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर डीएनए के मॉलिक्यूल को सेपरेशन करने के लिए यूज में लिया जाता है। इसका मतलब जब डीएनए प्लस etbr run करवाया आपने, running in agarose gel, agarose gel के ऊपर रनिंग करा लिया। रन कराने के बाद इस जेल को, इस जेल को आपने एक्सपोज किया या देखा अल्ट्रावायलेट लाइट के ऊपर। इस जेल को आपने कहां पे देखा, अल्ट्रावायलेट लाइट के ऊपर देखना है। ये जो etbr है ये एब्जॉर्ब करता है यूवी लाइट, खास तौर से 300 से 360 नैनोमीटर। इस अल्ट्रावायलेट लाइट को क्या करता है, ये एब्जॉर्ब करता है। अगर आपको जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की जो जेल है, एग्रो जेल है, उसको आपको देखना है, डीएनए बैंडिंग देखनी है उसके अंदर, तो आपको अल्ट्रावायलेट की कितनी लाइट को रखना है, आ, 300 से 360 नैनोमीटर के आसपास रखना है। इनमें से अप्रोक्स अगर कभी एग्जाम में पूछा जाए तो भी आप दे सकते हो 330 नैनोमीटर के आसपास ये क्या करता है, लाइट को एब्जॉर्ब करता है। और जैसे ही एब्जॉर्ब करेगा तो रिजल्ट में दिखेगा अपने को येलो या ऑरेंज बैंड। डीएनए के जो बैंड हैं वो बैंड कैसे दिखाई देंगे? येलो या ऑरेंज कलर के जो बैंड है वो दिखाई देंगे। तो ये इसकी प्रॉपर्टीज है, इसलिए अपन इसको एग्रोज यूज में लेते हैं, एग्रोज जेल में डीएनए को आइडेंटिफाई करने के लिए। इसके अलावा मैंने आपको बता ही दिया कि जो etbr है, etbr ये कैसा है, एक म्यूटाजन है, या फिर अपन कह सकते हैं कार्सिनोजन। कार्सिनोजन क्यों है? क्योंकि ये डीएनए के अंदर इंटरकैलेटिंग एजेंट के रूप में वर्क करता है, जिसके कारण से डीएनए की जो प्रॉपर्टीज हैं उसको चेंज कर देता है। डीएनए की प्रॉपर्टीज जब चेंज कर देता है तो इसकी प्रॉपर रूप से रेप्लिकेशन नहीं हो पाएगी, not proper replication of DNA. DNA की प्रॉपर रूप से रेप्लिकेशन नहीं हो पाएगी। और इनहिबिट किसको करता है, जिसके कारण से जो डीएनए पॉलीमरेज है वो क्या हो जाएगा, इनहिबिट, वो आगे की तरफ मूव नहीं कर पाएगा। तो ये इस प्रकार से जो ETHDIUM BROMIDE है इसकी मेन मेन जो चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी। तो इस प्रकार से इसमें शायद कोई चीज़ें ETHDIUM BROMIDE से रिलेटेड कोई चीज़ बची नहीं है। तो फिर भी एक मोटी मोटी चीज़ें अपन देख ले। चार्ज कैसा है, पॉजिटिव चार्ज है। किस प्रकार की डाई है, फ्लोरोसेंट डाई है। फ्लोरोसेंट डाई होने के कारण से इसको डीएनए के अंदर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर यूज में लिया जाता है। और जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में अल्ट्रावायलेट के प्रेजेंस के अंदर अपन ETHDIUM BROMIDE की जो मॉलिक्यूल है वो डीएनए की प्रेजेंस को शो करते हैं, क्योंकि डीएनए के साथ में आपने इसको मिक्स करके डाला है। तो डीएनए के जो बैंड है एग्रो जेल के अंदर वो किस कलर के दिखाई देते हैं, येलो या ऑरेंज कलर के दिखाई देते हैं। क्वेश्चन जो पूछे वाले जाने वाली बात है ETHDIUM BROMIDE के ऊपर, तो ETHDIUM BROMIDE क्या है, एक म्यूटाजन है या कार्सिनोजन है। किस अल्ट्रावायलेट लाइट को एब्जॉर्ब करता है, तो ये एब्जॉर्ब करता है 330 नैनोमीटर, या फिर अपन कह सकते हैं 300 टू सिक्सटी नैनोमीटर के आसपास करता है ये। आ, हाँ, 360 नैनोमीटर के आसपास करता है। इसके अलावा अगर अपन देखें तो ये टर्निंग जो मतलब हेलिक्स के अंदर चेंजेस करता है वो कितने एंगल पे करता है, तो 18 से 20 डिग्री के आसपास इस एंगल को क्या करता है, ये चेंज करता है। किस प्रकार का एजेंट है, हमेशा याद रखना इंटरकैलेटिंग एजेंट है। दूसरी चीज़, डीएनए में किस प्रकार का चेंजेस करता है, तो डीएनए के अंदर ये क्या करता है, डीएनए को अनवाइंडिंग करता है, नेगेटिव सुपरकोइलिंग को बढ़ाता है, पॉजिटिव सुपरकोइलिंग को रिड्यूस करता है, डीएनए को हेलिक्स फॉर्म में कन्वर्ट करता है, डीएनए को जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर इसकी जो रनिंग करने की जो कैपेसिटी है डीएनए की उसको थोड़ा स्लो करता है, जिसके कारण से इसका मतलब क्यों करता है, क्योंकि इसका वेट है वो बढ़ा देता है। डीएनए एक नेगेटिव मॉलिक्यूल है जबकि ये एक पॉजिटिव मॉलिक्यूल है। पॉजिटिव मॉलिक्यूल होने के कारण से भी उसकी जो मूवमेंट है उसको क्या करता है, स्लो कर देता है। अल्ट्रावायलेट को इसको एब्जॉर्ब करता है ये, तो इसको 330 नैनोमीटर के आसपास को एब्जॉर्ब करता है। इस प्रकार से ethidium bromide का ये जो टॉपिक है आज का अपना कंप्लीट होता है। तो बेसिक चीज़ें हैं, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तो ज़रूर पहुंचाइए, जो भी पीजी के अंदर है, खासतौर से एमएससी के अंदर जो एमएससी प्री है उसके अंदर साइटोजेनेटिक्स के पेपर या फिर अपन कहें मोलिकुलर बायोलॉजी के अंदर ये टॉपिक मेंशन किया हुआ है। तो आज के लिए अपना वीडियो यहीं कंप्लीट होता है। Thank you friends.